नमस्कार, कैसे हैं आप? भारतीय राजनीति के पलटू राम, पलटूबाज चाचा नीतीश कुमार क्या फिर पलटने वाले हैं? इसकी चर्चा जोरों पर है और नजर लालू प्रसाद यादव और अमित शाह दोनों की है। आखिर ऐसा क्या है नीतीश कुमार में कि वो बार बार पलटी मारते हैं और धोखा खाने वाले फिर नीतीश कुमार से सट जाते हैं? लेकिन अब की बार पलटी मारना नीतीश को बहुत भारी क्यों पड़ सकता है? अब की बार दोनों धोखा खाए और मौज लिए ग्रुप नीतीश से के लिए क्या इंतजार कर रहे हैं? दरअसल नीतीश कुमार को समझना कितना मुश्किल है। नैतिकता की बात करने वाले नीतीश हमेशा अनैतिक तरीके से सत्ता पर काबिज रहे। नीतीश कुमार लालू यादव को बड़ा भाई कहते थे, संग संग राजनीति करते थे, लेकिन एकाएक लालू राज को जंगल राज कहना शुरू किया और लालू विद्रोह के कारण नीतीश की ऐसी छवि बनी कि जातिवादी बिहार में मात्र चार परसेंट वोट के नेता नीतीश कुमार दो हज़ार पाँच में bjp के साथ मिलकर सरकार बना ली और फिर नीतीश कुमार कहे जाने लगे सुशासन बाबू। लेकिन इस सुशासन बाबू को रोग लालू वाला लगता चला गया। हीरो बनने का गुमान हुआ। दो हज़ार तेरह में उन्हें prime minister बनने का सपना वो देखने लगे, क्योंकि उन्हें लगा कि वो मुसलमानों के लिए एक सर्वमान्य नेता हो सकते हैं। तो जिस एन डी ए से के कारण वो लगभग आठ साल तक बिहार के मुख्यमंत्री रहे, उसे ही धोखा देते हुए बड़े षड्यंत्र के साथ अपने चेले जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठाकर किनारे बैठ लिए। उन्हें अंदेशा था कि narendra modi मुख्य प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, लेकिन मोदी जब प्रधानमंत्री बन गए तो वो एन डी ए छोड़ करके लालू के संग चले गए। दो हज़ार पंद्रह में लालू के साथ चुनाव लड़ा, उसी लालू के साथ जो सजायाफ्ता अपराधी हो चुके हुए थे। जब तक वो अंडर ट्रायल थे, नीतीश ने खूब हंगामा किया, चारा चोर कहा, जंगल राज का प्रणेता कहा, लेकिन जब वो सजायाफ्ता अपराधी हो गए थे तो उसके गले में लटक गए। ये नीतीश की गजब की नैतिकता थी। फिर दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार सत्रह तक वो लालू के पुत्रों को झेलते रहे, क्योंकि लालू सजायाफ्ता अपराधी थे, इसीलिए नीतीश के गर्दन में अपने दोनों बेटों को लटका दिए थे और उनके दोनों बेटे उदंडता से नीतीश चाचा को परेशान कर रहे थे। परेशान नीतीश फिर बड़ी चालाकी से अमित अपनी भाई ही डिप्टी सी एम के रहे मोदी जी से अमित शाह के माध्यम से संपर्क किया और फिर पलटी मारकर bjp के साथ हो गए। दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार बाईस तक bjp के साथ रहे। लेकिन इंटरेस्टिंग देखिए कि दो हज़ार बीस में जब चुनाव हुआ, आर जे डी पचहत्तर सीट के साथ नंबर एक पार्टी थी, नंबर टू पार्टी थी चौहत्तर सीट के साथ bjp. आंकड़े आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। लेकिन मात्र तैंतालीस सीट के साथ जे डी यू, जो कि साथ में गठबंधन की सरकार बनी थी, बेशर्मी के साथ नीतीश कुमार bjp के साथ मिलकर के चीफ मिनिस्टर थे। मतलब मात्र तैंतालीस विधायक के साथ बड़ी पार्टी जो चौहत्तर विधायक, इतना अंतर था, बेशर्मी के साथ चीफ मिनिस्टर बने रहे। लेकिन उन्हें समझ में आ गया कि अब की बार ये bjp दो हज़ार पंद्रह से पहले वाली bjp नहीं है, हो सकता है गच्चा दे दे। उनका कद बहुत छोटा होने लगा था, उन्हें लगा वजूद कहीं संकट में न आ जाए, इसीलिए वो लालू पुत्रों को डरा करके कि जेल चले जाओगे, यदि हमारे साथ रहोगे, सरकार में रहोगे तो उत्पात कर सकते हो, यदि तुम्हें गिरफ्तार किया गया। जेल का ऐसा डर नीतीश ने दिखाया कि लालू फिर से, जिस नीतीश कुमार को पलटूबाज कहते रहे, क्या क्या नहीं कहा लालू के बेटों ने नीतीश कुमार को। नीतीश कुमार भी कम कहां थे, उन्होंने भी कहां छोड़ा, उन्होंने भी लालू के बेटों को क्या क्या नहीं विधानसभा में कहा, लेकिन फिर दोनों मिल लिए। कमाल की बात देखिए, अब की बार फिर पचहत्तर सीट लेकर के आर जे डी डिप्टी सी एम बनी हुई है और नीतीश मात्र तैंतालीस, उससे भी कम हो गए हैं, उसके साथ निर्लजता से सी एम बने हुए हैं। ये कहानी तब है जब दो हज़ार पंद्रह में के चुनाव में नीतीश और लालू जब साथ मिले थे, तब भी लालू और नीतीश बराबर कुछ सीटों पर लड़ने के बाद भी लालू की पार्टी अस्सी थी और नीतीश इकहत्तर थे, फिर भी नीतीश चीफ मिनिस्टर बने रहे। इतने अनैतिकता के तरीके से सत्ता पर काबिज रहने वाले नीतीश हमेशा धोखा देते रहे। जॉर्ज फर्नांडिस को भी उन्होंने धोखा दिया। लेकिन वही नीतीश जिन्होंने दो हज़ार सत्रह में यह कह करके पलटी मारा कि लालू के बेटे केस में फंस गए हैं, उन्हें बताना पड़ेगा कि ये केस क्या है। जब एफ I R हुई थी लैंड फॉर जॉब मामले में, तो नीतीश ने लालू के बेटों को इस्तीफा देने को कहा, जब नहीं दिए तो खुद इस्तीफा दे दिया और चालाकी से bjp के साथ मिलकर के सरकार बना ली। अब फिर वही कहानी दोहराई जा रही है। ठीक छह साल बाद लालू पुत्र अब चार्जशीटेड हो गए हैं उसी मामले में, पूरा परिवार जेल के नजदीक है। तो क्या नीतीश उस नैतिकता के आधार पर फिर इस्तीफा मांगेंगे और इस्तीफा ना देने पर फिर पलटी मारेंगे, या अब की बार सौदा कुछ और हो रहा है?
दरअसल अब की बार सौदा ये कि लालू पुत्रों को लग रहा है कि उनकी बारी चीफ मिनिस्टर बनने की है। ये आरोप पत्र, ये चार्जशीट, ये सजा, ये बेकार की बातें हैं, क्योंकि पांच सा पांच मामले में सजा भुगतने के बाद भी उनके पिता मौज ले रहे हैं। इसीलिए तेजस्वी और उस उनके परिवार को लगता है कि सीएम बनने बनना तो उनके लिए है, भले ही चार्जशीट हो गया तो क्या हुआ। लेकिन नीतीश इसी से सौदा करना चाहते हैं और सौदा नीतीश इतना खतरनाक करना चाहते हैं कि दो हज़ार चौबीस में ज़्यादा से ज़्यादा सीट उनको लड़ने को मिले। उसका आधार ये कि bjp के सहयोग से जब वो दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में लड़े थे तो सोलह एम पी जीत गए थे और आर जे डी एक भी एम पी नहीं जीत पाई थी। एक ये वजह और दूसरा कि चार सीटें हैं लालू पुत्र। नीतीश इसी मामले से सौदा अब बड़ा करना चाहते हैं। लेकिन क्या इस जाल में फंस करके लालू नीतीश को ज़्यादा मेंबर पार्लियामेंट की सीट पर चुनाव लड़ाने का अवसर देकर के अपना कब्र खो देंगे? और यदि लालू ने भी साथ छोड़ दिया और bjp ने भी साथ नहीं लिया तो नीतीश का क्या होगा? शातिर नीतीश इसी चाल में पलटने का इंतजार कर रहे हैं। अब की बार वो सौदा बहुत बड़ा तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन नीतीश के चाल को भी समझना बहुत मुश्किल है। सवाल ये है कि ऐसे पलटीबाज को आर जे डी और bjp दोनों अवसर कैसे देती है। अब की बार फिर नीतीश के पलटने का इंतजार किया जा रहा है, लेकिन वो किस दिशा में पलटेंगे, समस्या यही है। क्योंकि ये चर्चा इसलिए हुई कि नीतीश कुमार के पार्टी से विद्वान और काबिल व्यक्ति हरिवंश जी, जो राज्यसभा के उपसभापति हैं, जो एक बड़े अखबार के ग्रुप संपादक रहे, वो जे डी यू के होते हुए भी राज्यसभा के उपसभापति आज भी बने हुए हैं, और उनकी मुलाकात नीतीश से चुपके से किस लिए हुई, नीतीश कौन सा सौदा कर रहे हैं, यह महत्वपूर्ण है। कमाल की बात है ना, ये नीतीश विपक्षी एका के संयोजक बन रहे हैं, अलग अलग बैठकें करवा रहे हैं, लेकिन गुपचुप पलटने की तैयारी भी करते हैं। ऐसी शातिर नीतीश का खेल अद्भुत है और अनैतिक तरीके से सत्ता पर काबिज रहने के बाद भी नैतिकता का दंभ भरने वाले नीतीश का जलवा भी कमाल का है। ये विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके content यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।